श्री गनेशा या नमाहा, नमस्कार दोस्तों, ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित है, चंदरमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है, वो चंदरमा की स्तिति लेकर आती है, इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत भावित करती है और उसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में छटे भाव में रहेंगे इस दिन आपका व्यापार जॉब जैसे है वैसे चलते रहेंगे किसी तरह का नुकसान तो नहीं होगा लेकिन फायदा भी होने की संभावना कम है निवेश करने के लिए समय जोखिमबरा रहेगा सामान गुम हो जाना या चोरी होने की संभावना ज्यादा है विशेश कर यात्रा के दोरान तो यात्रा के दोरान अपने सामान का विशेश ख्याल रखना पड़ेगा यात्रा इस समय में करना ठीक नहीं रहेगा अगर ज्यादा जरूरत नहीं है तो यात्रा ना करे मैरिड लाइप में इस दिन तनाव भरी स्थितिया उत्पन हो सकती है शान्ती बनाए रखे घर परिवार में किसी बात पर मतभेद होने की समभावना रहेगी ग्रहमान खराब तो नहीं है लेकिन अच्छा भी नहीं कहा जा सकता स्थितिया सामान्य बनी रह सकती है अगर आप विदेश में व्यापार या जॉब करते हैं तो आप के लिए समय काफी अच्छा रहेगा विदेश से धन कमाने के लिए भी समय अच्छा रहेगा अगर लवलाइप की बात करें तो लवलाइप के लिए समय सामाने रहेगा किसी को प्रपोस करने के लिए प्यार जताने के लिए समय अनुकुल नहीं है अपने परिवार से शादी के लिए अनुमती लेनी है तो ये दिन ठीक नहीं रहेगा थोड़ा सचेत रहे शांत रहे जीवन को एंजॉय करने की कोशिश करते रहे अगर स्वास्ति की बात करें तो स्वास्ति के लिए समय अनुकूल नहीं है, कोई बड़ी परिशानी तो नहीं होगी, जो लोग पहले से बीमार हैं उन्हें सेहत का ख्याल रखना होगा, सेहत से सम्बंदी चोटी मोटी परिशानिया इस समय में सता सकती है, दोस्तो इस दिन परिशानिया नुक्सान या स्वास्ति से जुड़ी परिशानिया आपको सताए, तो मंदिर जाकर भगवान का दर्शन जरूर करें और एक रुपए का सिक्का मंदिर के मुख्य गुलक में जरूर डालें, आपके अच्छे के लिए भगवान से प्रार्थना करना ना भूले और इस दिन चंदनिया के सरकातिलक अपने माथे पर जरूर लगाए, हमारा स्वास्तिय काफी हद तक हमारी आदतों पर निर्बर होता है, अगर आप एक्जरसाइज योका करते हैं, सुबे टहलने जाते हैं, अपने स्वास्तिय के अंदरूर डायेट प्लान बना कर उसे अ अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है, कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है, कि आपके राशी पल परिणाम में बदला आई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, नमस्कार दोस्तों, व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलत प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा ह दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती मे बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चप्पलों को उनकी जगे पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चप्पल फेक देते है कही पर भी उतार देते ہے कुछ कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूते चपल directly उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो ची के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के च्छत के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के च्छत के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते है लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगह साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्यूकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़चेड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिक इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सपाई जरूर करें दोस्तो मुख्य द्वार भ और सदा कर रखें तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे तूटी फूटी जो भगवान की रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे ते उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटें नहीं कर पाते देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तो कुछ तस्वीरे हैं जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीर होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद